Hello guys, आप देख रहे हो cricket with vishal. आज ये वीडियो सभी बॉलर्स के लिए है। आज मैं आपको बताऊंगा बॉलर्स अपना जर्क, जिन भाइयों के हाथ में जर्क आता है, कोहनी मुड़ती है बॉल डालते हुए, तो आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप उसको ठीक कर सकते हैं। आज मैं आपको उसके कारण बताऊंगा क्या कारण होते हैं जर्क आने के। जब आपका ऐसे आप बॉल डालते हो और ऐसे जर्क मारते हो, क्या कारण होते हैं वो भी आपको बताऊंगा और कैसे आप उसको ठीक कर सकते हो और कितना लीगल है इंटरनेशनल क्रिकेट में आप देखते हो कितना लीगल है, कितना आप हाथ मोड़ सकते हो बॉल डालते हो, ये भी आज मैं आपको बताऊंगा। और गाइज़, अगर आपके हाथ में जर्क आता है तो आपका क्रिकेट में फ्यूचर ज़्यादा लंबा नहीं हो सकता, आप बॉलर नहीं बन सकते हो, क्योंकि जर्क वैलिड नहीं होगा। अगर आप अच्छे लेवल पर क्रिकेट खेलोगे तो वहाँ पे वैलिड ही नहीं होगा, आपको चेकिंग बताते हुए बाहर कर देंगे अच्छे लेवल के मैचेस में। तो ये बात आपको ध्यान रखनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पूरा आपको बताऊंगा कैसे आप उसको ठीक कर सकते हैं और क्या कारण होते हैं जर्क आने के। सबसे पहले आपको बताऊंगा क्या कारण होते हैं जर्क आने के और लास्ट में एक ड्रिल बताऊंगा जिससे आप जल्दी से जल्दी ठीक कर सकते हो। इस वीडियो से आप, मैं बता रहा हूँ 100% आप सीख जाएंगे कैसे आप अपना जर्क ठीक कर सकते हो। तो वीडियो पूरा देखना सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करते हैं क्या कारण होते हैं आपके जर्क आने के। तो गाइस, सबसे पहले आपको मैं बता दूं, जो हमारे का जर्क आने के कारण होते हैं, सबसे बड़ा कारण होता है हम टेनिस से या कहीं भी बॉल लाते हैं गली क्रिकेट में, तो हम ये थोड़ा ईजी होता है, हम ऐसे आते हैं और ऐसे बॉल डाल देते हैं। हमारा कोई बताने वाला नहीं होता है, हमारे ऊपर गाइड करने वाला नहीं होता है कि आपका हाथ ऐसे भी आना होता है, और इससे थोड़ा फास्ट हमारा ज़्यादा निकल जाता है जब आप गली क्रिकेट में या किसी अपने मैच खेलते हो टेनिस का। तो ये कारण सबसे बड़ा कारण होता है कि कोई बताने वाला नहीं होता है और जाके अपना जर्क मारना स्टार्ट कर देते हैं। तो कैसे आप सही करें, अब मैं आपको बताऊँ। सबसे पहले आपको अपने माइंड को समझाना पड़ेगा कि हाथ ऐसे घूमता है। हुआ क्या है, आपको रेपुटेशन बार बार करके, आपको बॉलिंग ऐसे बार बार करके आपके माइंड में ये बात पड़ेगी कि आपका हाथ ऐसे ही घूमता है। तो ये आपको बार बार समझाना पड़ेगा। समझाओगे कैसे? जब आप बार बार रेपुटेशन अपनी हाथ ऐसे घुमाओगे, बार बार रेपुटेशन आप ऐसे करोगे। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको पूरे रनअप से बॉल नहीं डालनी है। अगर आपके हाथ में चेक आता है, आपका हाथ भट्टा पड़ता है, हाथ मुड़ता है आपका, तो आपको कभी पूरा रनअप से नहीं, आपको स्टार्टिंग में सबसे पहले बता दूं, आपको छोटे रनअप से बॉल डालनी है। और कोशिश क्या करनी है, आपको कान के पास हाथ अपना टच करना है जैसे मेरा हो रहा है, और सीधा ऐसे कोशिश करनी है जितना आप सीधा कर सको। अभी आगे ड्रिल भी बताऊंगा। तो सबसे पहले ध्यान क्या रखना है, अपने माइंड को आपको बार बार रेपुटेशन करके समझाना है कि हाथ सीधा आता है। आप बार बार ऐसे रेपुटेशन करोगे और आपको कंटिन्यू करते रहना है। आप 50-50 के रेपुटेशन निकालो स्टार्टिंग में। आपको शैडो करनी है, आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। आप घर में भी हो वो भी कर सकते हो, अपनी छत पे हो जब भी कर सकते हो। करना क्या है, सिंपल आपको शैडो करनी है सीधी बॉडी और ऐसे। स्पिनर हो तो आप उसकी भी शैडो कर सकते हो, अगर आप स्पिनर हो तो ये शैडो करनी है, हाथ आपका सीधा आना चाहिए बस। सिंपल आपको बार बार रेपुटेशन करके समझाना है माइंड को कि हाथ ऐसे घूमता है। जितना जल्दी आप माइंड में अपनी ये बात डाल दोगे कि हाथ ऐसे घूमता है, उतना ईजी रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपको वो रेपुटेशन जो आपने हाथ ऐसे करके की हुई है उससे ज़्यादा करनी पड़ेगी जब जाके आपका ये हाथ सीधा आना स्टार्ट होगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा करो, दिन में आप 2-2 3-3 बार करो, मतलब सुबह और शाम दोनों टाइम करो तो ज़्यादा जल्दी होगा। ये आपको रेपुटेशन करनी है। आगे मैं आपको रेजिस्टेंट बैंड से बताऊंगा कैसे आप कर सकते हैं, तो ये ध्यान रखना है सिर्फ आपको सिंपल। अब मैं आपको रेजिस्टेंस बैंड से बताऊंगा कैसे आप कर सकते हो इससे।
अपना एक्सरसाइज जो आपका हाथ सीधा आना स्टार्ट करे। तो गाइस सबसे पहले आपको सीधा सीधा मैं बता दूं, सिंपल सी ट्रिक है। आपको स्टार्टिंग में जितना हो सके आप खड़ा हो गए और छोटे रन से बॉल डालें। अगर आप सोचोगे कि नहीं मुझे बड़े रन से बॉल डालना है, मैं फिर अपना चेकिंग सही कर सकता हूँ, ऐसा नहीं होगा। और इससे अपने एक्सरसाइज से पहले मैं आपको बता दूं गाइज, आप 15 डिग्री तक अगर आपका हाथ मुड़ता है, इतना अगर आपका हाथ मुड़ रहा है तो चल जाएगा। 15 डिग्री तक BCCI और अपना इंटरनेशनल में वैलिड है। अगर उससे ज़्यादा आपका हाथ मुड़ रहा है, कितना चेकिंग ज़्यादा हो रहा है, तो आप वैलिड नहीं हो, आपको डालना का मौका नहीं मिलेगा इंटरनेशनल क्रिकेट में। तो ये ध्यान रखना है। अब मैं आपको बताऊं, कोशिश आप यही करो कि आपका हाथ सीधा है, जितना सीधा आएगा उतना अच्छा है। इसको आप अपनी कोहनी को बैंड मत करो, ये सीधा रहे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसे सीधा रहेगा उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। सीधा आने के स्टार्टिंग में आप छोटे रनअप से और अपना 2-3 कदम से बॉल डालो। और अब इससे बताता हूँ मैं आपको क्या करना है। आपको सबसे पहले ऐसे लगाना है जैसे मैंने रेजिस्टेंट बैंड लगाया हुआ है, और कोशिश क्या करनी है, जहाँ आपका शोल्डर है वहाँ पे लगाना है। ये शोल्डर से थोड़ा ऊपर है, आपको ऐसे ही एडजस्ट करना है। उसके बाद क्या करना है, आपको अपना हाथ सीधा रखना है और जैसे मेरा है आपको सीधा स्टार्टिंग में डाउन करना है। मैंने जैसे आपको पहले बताया गाइज, जितना आप ट्राई करोगे सीधा लाने का उतना आपके माइंड को पता चल जाएगा कि हाथ सीधा आता है। बॉल डालते हुए उतना आपका बेनिफिट ज़्यादा होगा। तो कोशिश करो हमेशा सीधा आना है। फिर गाइज आपको क्या करना है, आपको हल्का सा अपना नॉन बॉलिंग आप भी ऊपर लेना है और कोशिश करो इसमें सीधा आए और बॉडी सामने की साइड रोल। इसको गाइज आप सामने वाले व्यू से भी देख सकते हो। अभी मैं आपको सामने वाले व्यू से दिखा दूं। इसको आप सेम सामने वाले व्यू से देखो कैसे आपको करना है। नॉन बॉलिंग पहले आपको ऐसे, फिर आपको बॉडी भी आपको साथ साथ रोल करनी है जैसे मैं कर रहा हूँ। तो गाइज़ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आपको करना है। ये रेजिस्टेंट बैंड आप ऑनलाइन मंगा सकते हो, अमेज़न से मंगाया था मैंने, लिंक नीचे डाल दूंगा। तो गाइज़ ऐसे ही आपका हाथ धीरे धीरे सही इंप्रूव हो जाएगा। और ज़रूरी है इंप्रूव करना, क्योंकि आपकी वैलिडिटी भी नहीं होगी वो बॉल जो आप डालोगे मैचेस में, तो फ़ायदा क्या। इससे आप धीरे धीरे इंप्रूव हो सकते हो और पार्टनर को लेके उसके साथ भी आप ड्रिल कर सकते हो सामने से। कोशिश आपको ये करो ज़्यादा से ज़्यादा बॉल डालो हाथ सीधा करके, क्योंकि उतना ही आपके माइंड को पता चल जाएगा कि बॉलिंग हाथ घुमा के ऐसे होगी। माइंड को समझाना ज़रूरी है, जितना जल्दी आप माइंड को समझा सकते हो और रिपीट जितना करोगे उतना ज़्यादा बेटर है। तो गाइस वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, सेम अकाउंट है। सपोर्ट चाहिए गाइस, सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.